Sandeep Maheshwari versus doctor Vivek Bindra. शायद मैंने कुछ गलत कह दिया, मुझे कहना चाहिए public versus doctor Vivek Bindra. अगर आपको इस कंट्रोवर्सी के बारे में नहीं पता है तो आपको मैं जानकारी के लिए बता दूं कि डॉक्टर vivek bindra एक कंपनी चलाते हैं जिसका नाम है बड़ा बिजनेस डॉट कॉम। और आपने हर वीडियो में इस बारे में जरूर सुना होगा। अगर आपने डॉक्टर vivek bindra का कोई भी वीडियो देखा, चाहे भले ही वो कोई केस स्टडी हो या अदर कोई भी वीडियो हो, वो अपने बड़े बिजनेस का प्रमोशन करना कभी नहीं भूलते और करना भी चाहिए। देखिए, ये हमारा एक तरह से व्यापार है, जो भी इंसान का व्यापार होता है, व्यवसाय होता है, वो उसके लिए वो प्रमोशन करता ही है। यहां पर कोई समस्या नहीं है। समस्या आकर खड़ी होती है एक ऐसी जगह पर जहां अभी sandeep maheshwari जी का जो लेटेस्ट वीडियो आया उसमें जो दो बच्चे आए वहां पर, जो कॉलेज स्टूडेंट भी आप जिन्हें कह सकते हैं, जो कहीं ना कहीं मतलब अपने एक स्टार्टअप शुरू करना चाह रहे थे, तो उन्होंने वहां पर बिना नाम लिए ये बताया कि उन्होंने एक कंपनी को पचास हजार रुपए दिए, जो बहुत बड़े यूट्यूबर हैं उनकी कंपनी को, और उन्होंने ये वादा किया था कि वो हमें बिजनेस सिखाएंगे करना कि कैसे आपको एंटरप्रेन्योर बनना है। तो लेकिन हमारे साथ फ्रॉड किया गया और पचास हजार रुपए के बदले एक ने तीस हजार, पैंतीस हजार दिए और एक ने पचास हजार दिए, और जबकि ये कोर्स उनके पास दस लाख रुपए तक भी है सेल करने का। मतलब दस लाख रुपए में जहां पर हम एक अच्छा खासा स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं, पैसा लगाकर एक अच्छी दुकान सेटअप कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ दस लाख रुपए में कोई कोर्स सेल कर सकता है, तो आप इसी से इमेजिन कर सकते हैं कि मतलब कितना बड़े स्केल पर यह फ्रॉड चल रहा है। तो बहरहाल हम आते हैं इस बात पर कि पचास हजार रुपए उस बंदे ने जो खर्च किए अपने, तो उसे बताया गया कि अब यही कोर्स तुम आगे सेल करो तब तुम्हारी इनकम होगी, यानी कि तुम्हारा खुद तो कटा ही है, अब तुम्हें आगे चार लोगों का और काटोगे तब तुम्हें पता चलेगा। और इसे बोलते हैं एमएलएम। आपने ऐसी बहुत सारी सर्विसेज सुनी होंगी और बहुत छोटे पैमाने पे भी होती हैं। जैसे कोई किसी ने पांच हजार इन्वेस्ट किए, छह हजार इन्वेस्ट किए और वो कहता है अपने नीचे तीन बंदों की चैन बनाओ, फिर वो नीचे तीन बंदों की बनाएंगे तो और आपको पैसा आता रहेगा। असल में इसे एमएलएम बोला जाता है और ये सबसे ज्यादा फ्रॉड काम होता है, मतलब जिसे मतलब कानूनी तौर पर सही ठहराया जा सकता है क्योंकि इस पर कोई लीगल एक्शन नहीं है, बट लेकिन देखा जाए तो आज तक इस काम में कोई भी सक्सेसफुल नहीं हुआ। अगर हजार लोग इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो उसमें से एक या दो लोगों का ही सिर्फ फायदा होता है, अदरवाइज निन्यानवे परसेंट लोगों के पैसे डूबते ही डूबते हैं और वो एक समय पर आकर हार जाते हैं। अगर ये चीज इतनी बढ़िया होती तो टाटा कंपनी, रिलायंस कंपनी, इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज है, तो इन्होंने ये एमएलएम का सिस्टम क्यों शुरू नहीं किया अपनी कंपनीज में? आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं, ये सिर्फ फ्रॉड होता है, पूरी तरह से स्कैम होता है। और इसी स्कैम को एक्सपोज किया sandeep maheshwari जी ने बिना नाम लिए अपनी वीडियो में। लेकिन एक कहावत है कि चोरी की दाढ़ी में तिनका, तो चोर की दाढ़ी में जो तिनका होता है वो सामने निकलकर आ जाता है। और वही यहां पर हुआ कि vivek bindra हरकत में आ गए। और मैं नाम लेकर बोल रहा हूं, मुझे पता है कि इस वीडियो को शायद हो सकता है यूट्यूब कम्युनिटी से हटवा भी दिया जाए, हमारे पास भी लीगल नोटिस आ जाए, जैसे हमारे जैसे और भी बहुत सारी यूट्यूबर्स के पास ऑलरेडी आ चुका है। लेकिन अब बात ये पब्लिकली हो चुकी है। यहां पर सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा sandeep maheshwari जी ने जो अपना पोस्ट डाला है उसमें उन्होंने क्या लिखा, तो आप ये पूरा पोस्ट विस्तार से पढ़ सकते हैं। इसका मैं यहां पे आपको संक्षिप्त में बता देता हूं। उन्होंने यही कहा है कि आपकी जो टीम है, आप vivek bindra को उन्होंने यहां पर इंडिकेट किया। उन्होंने कहा मेरे प्यारे विवेक, आप जो ये कर रहे हो ये पूरी तरह से गलत है। आपकी मतलब आपकी टीम ने सबसे पहले हमारी टीम को डराने का प्रयास किया, लीगल की आपको लीगल कार्रवाई की जाएगी, इस तरह की बातें की गई, धमकी दी गई। और उसके बाद हद तो तब हो गई जब आपने अपने एम्प्लॉयज को मेरे घर पर भेज दिया।
और ये बात हम सब जानते हैं, अगर कोई बिजनेस वार्तालाप है या कुछ भी पब्लिक मीटिंग है, कुछ भी ऐसा हो रहा है, तो आप उनके ऑफिस तक तो जा सकते हैं, लेकिन किसी के घर पर जाना ये पूरी तरह से गलत है। चाहे आप इसे सिस्टमेटिक तरीके से देखें, चाहे एक नैतिकता के तौर पर देखें, तो आप किसी के घर पर क्यों ही जाएंगे। तो इससे पता चलता है कि इतना बड़ा एक्सपोज होने की वजह से vivek bindra को कितना फाइनेंशियल नुकसान झेलना पड़ रहा होगा, जिसके बाद ही उन्होंने ये कदम उठाया। उन्हें लगा कि अब जो उनकी दुकान चल रही थी, अब उनकी दुकान नहीं चलने वाली, अब उनकी पोल पुट्टी खुल चुकी है पूरी तरह से। इसके बाद एक घंटे बाद डॉक्टर vivek bindra ने एक कम्युनिटी पोस्ट डाला और उसमें कहा संदीप भाई, और उन्होंने कहा कि आपने मुझे इनवाइट किया था, मैं आपके उसमें आया, मैंने आपके सभी सवालों के जवाब दिए और ऐसा किया वैसा किया। वो कहीं ना कहीं ये बताने का प्रयास कर रहे थे कि देखो आपने ही मुझे इनवाइट किया था, मैं खुद चलकर नहीं आया था आपके शो में। चलिए ठीक है, हमने मान लिया उन्होंने आपको इनवाइट किया था, जैसे सारे गेस्ट को वो करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि जो गेस्ट वहां पर आ रहा है वो बहुत अच्छा इंसान है, बहुत पाक साफ है। ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर्स के उन्होंने इंटरव्यू किए हैं sandeep maheshwari ने, जो कहीं ना कहीं किसी भी मतलब एक लीगल तौर पर देखा जाए, एक एथिक तौर पर देखा जाए तो वो सही नहीं है, लेकिन उसके बाद भी वो वहां पर आए। अब कैरी मिनाती भी आया था, कैरी मिनाती ने उसके बाद उनका रोस्टिंग वीडियो बनाया और उसमें कुछ गालियां वर्ड्स यूज किए, लेकिन sandeep maheshwari को जो बात गलत लगी उन्होंने उस पर कम्युनिटी पोस्ट में लिखा कि ये जो एमसीबीसी की जो तुमने गालियां दी है ये कहीं से कहीं तक फनी नहीं है। तो ऐसा नहीं कि अगर कोई उनके शो में आया तो उनके साथ वो जो मर्जी करे या उसे ये लाइसेंस मिल जाता है कि वो पब्लिक का पैसा किसी भी तरह से लूट सकता है। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे है। तो एक्सपोज की जो बात है उन्होंने बिग स्कैम के अंदर ये बात बताई है, साफ साफ तौर पर बताई है। और sandeep maheshwari जी ने कहीं भी उस टाइम पर किसी का नाम नहीं लिया, जबकि वो मेरे हिसाब से जो स्टूडेंट हैं वो कहना भी चाह रहे होंगे वीडियो में, तो शायद उन्हें समझाया गया होगा कि आप नाम मत लो किसी का। लेकिन वही बात जो मैंने आपसे कही कि चोर की दाढ़ी में तिनका, जिसके लिए कही गई है उसे तो भाई बुरा लगेगा ही, और वही हुआ। अगर डॉक्टर vivek bindra इस तरह की एक्टिविटीज ना करते, उनकी टीम ऐसी एक्टिविटीज ना करती, उसके बाद ये फालतू की चीजें ना करती, तो sandeep maheshwari और vivek bindra या पब्लिक वर्सेस vivek bindra वाली बात खड़ी ही ना होती। वो वीडियो उन्होंने बनाया, चलिए ठीक है, कुछ लोगों को पता था, लेकिन आज सारी दुनिया को पता चल गया बड़ा बिजनेस के बारे में कि बड़ा बिजनेस के नाम पर कितना बड़ा फ्रॉड किया जा रहा है लोगों के साथ। ऐसा हम नहीं कह रहे, लोग कह रहे हैं। आप जाकर भर भर के नीचे कमेंट्स हैं, उन लोगों के कमेंट्स देखिए। इवन आप sandeep maheshwari की कम्युनिटी पोस्ट में तो छोड़ ही दीजिए, चलिए ठीक है आज मैं कोई पोस्ट डालता हूं तो मेरे फेवर के लोग ही उसमें कमेंट करेंगे, लेकिन डॉक्टर vivek bindra ने सबसे पहले तो आप ये देखिए, sandeep maheshwari ने जो पोस्ट डाला उस पर एक लाख मतलब बीस हजार से भी ज्यादा लाइक हैं, मतलब सवा लाख के आसपास लाइक हैं। और यहाँ जो डॉक्टर vivek bindra ने कम्युनिटी पोस्ट डाला यहाँ पर सिर्फ तीन हजार लाइक है। अब आप कहेंगे कि राहुल जी उनके सब्सक्राइबर भी कम है, तो भाई कितने कम है? यहाँ इक्कीस मिलियन है, यहाँ अट्ठाईस मिलियन है, तो सात मिलियन, मैं कहता हूँ पचास हजार साठ हजार कुछ तो लाइक होते। लेकिन ये बात सच है कि जो डॉक्टर vivek bindra के चैनल को सब्सक्राइब करके बैठे हैं, उन्हें फॉलो करके बैठे हैं, वो ही उनकी बात से सेटिस्फाइड नहीं है कि जो वो सफाई दे रहे हैं उसमें कितनी सच्चाई है, आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं। तभी उनकी कम्युनिटी पोस्ट पर लाइक नहीं आए। इसके अलावा उनकी जो कम्युनिटी पोस्ट में उन्होंने जो लिखा है उसके नीचे कमेंट्स भी उनके ही खिलाफ हैं। चलिए sandeep maheshwari ने जो कम्युनिटी पोस्ट में डाला वहां पर कमेंट डॉक्टर vivek bindra के खिलाफ हो सकते हैं, लेकिन जो vivek bindra की कम्युनिटी पोस्ट है, उनके चैनल के लोग ही उनके खिलाफ बोल रहे हैं, जो उनके फॉलोवर्स हैं, तो इससे पता चल जाता है कि वो कहीं ना कहीं गलत हैं, भले ही वो अपनी गलती को स्वीकार करें ना करें। मुझे नहीं पता अब ये मुद्दा किस मोड़ पर जाएगा, लेकिन ये बात सच है कि जो आज कहीं ना कहीं लोग मतलब बेसहारा थे, जिनके पैसे डूब गए थे और उन्हें कुछ मतलब ऐसा रास्ता नहीं मिल रहा था कि वो क्या करें, किस तरह से अपने पैसों को वापस लें या कैसे आवाज उठाएं, कैसे इतने बड़े यूट्यूबर से हम लड़ाई लड़ सकते हैं अपनी। तो आज कहीं ना कहीं एक जो कह सकते हैं sandeep maheshwari जी रॉबिन हुड बनकर सामने आए हैं उन लोगों के लिए, और कहीं ना कहीं उन लोगों को भी आवाज मिली है कि वो अब अपना दर्द बांट सके। ये सिर्फ दो लोगों की कहानी नहीं है, ऐसे हजारों लाखों लोगों को उन्होंने कोर्स सेल किया, हजारों लोगों को सेल किया है। तो ये यकीनन बात है कि 90% लोग तो उसमें फेलियर ही साबित हुए, उनके पैसे खराब हुए होंगे। तो आप ये अंदाजा लगा लीजिए कि अब आने वाले टाइम में बहुत लोग dr vivek bindra को, उनके बड़ा बिजनेस को एक्सपोज करने वाले हैं। dr vivek bindra की ऐसी बात नहीं कि मैंने वीडियो नहीं देखी है, वो जो केस स्टडी बनाते हैं, जो एनिमेशन यूज करते हैं, बहुत बढ़िया होती हैं, लेकिन उसकी आड़ में अपना एक अलग तरह का धंधा चलाना और उसके अंदर लोगों को बेवकूफ बनाना सबसे बड़ी बात है। ये जो एमएलएम होता है, ये मैंने आपसे बताया, आज भी आप इस बात को समझ लीजिए। और ये खाली vivek bindra की बात नहीं है, कोई भी आपको ये कहे कि आपको ये कोर्स लेना है और आपको आगे तीन लोगों को सेल करना है, चाहे वो भले ही एक ट्रैवलिंग पैकेज हो चाहे कुछ भी हो। और ऐसा मेरे साथ भी बहुत बार हुआ है। आज तक तकरीबन मैंने भी तीस चालीस हजार रुपये इस चीज में खराब करे होंगे, लेकिन मैंने एक ही जगह खराब नहीं करे। मैं आज से दस साल पहले की आपको कहानी बताऊं, जब छह हजार रुपए का उस टाइम पर कुछ नया आया था कि इसमें आपको ऑनलाइन कंप्यूटर कोर्स सिखाया जाएगा, कुछ किताबें दी जाएंगी और ये आपको आगे मतलब लोगों को ज्वाइन कराना है, ये ऐसा कराना है। तो ऐसे बहुत सारे फ्रॉड से मैं भी निकलकर बाहर आया हूं, लेकिन छोटी छोटी रकम थी तो मैं उन्हें भूल गया हूं। लेकिन हकीकत बात यह कि उनसे किसी का भला नहीं होता भाई। और ये एमएलएम के नाम पे लोगों को सिर्फ ठगा जाता है, ये सिर्फ vivek bindra की बात नहीं है, सभी लोगों की बात है। तो आप इस चीज से बहुत ज्यादा अवेयर रहें और कमेंट करके बताएं आपको क्या लगता है इस लड़ाई में कौन सही है और कौन गलत है। देखो dr vivek bindra जी, मुझे पता है मेरे चैनल पे स्ट्राइक आ सकती है, जो मैंने ये वीडियो डाला है, आपका थंबनेल यूज किया है, क्योंकि आपकी बहुत बड़ी टीम है, आपको बहुत तरीके आते हैं किसी की वीडियो डिलीट कराने के, आपको बहुत तरीके आते हैं, लीगल नोटिस भेजने में आप माहिर हो, ये सारी चीजें आप लोग करेंगे। लेकिन फिर भी मैं आपसे कहूंगा अपनी अंतरात्मा को एक बार टटोल कर पूछिए कि आपने जो लोगों के साथ किया है क्या वो सही है या गलत है। आपकी अंतरात्मा आपको खुद जवाब दे देगी, आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। और जो आप ये कह रहे हो sandeep maheshwari को कि अगर उसमें हिम्मत है तो वो सामने से मुझे फोन करे और वो मुझे अपने शो में फिर बुलाए, तो sandeep maheshwari ना कल टीआरपी का भूखा था ना टीआरपी का भूखा है। तो sandeep maheshwari ने हमेशा लोगों की भलाई के लिए काम किया है। ये हमारी गवर्नमेंट है जो इस चीजों पर ध्यान नहीं देती, वो ऐसे लोगों को पद्म श्री पद्म विभूषण देती है जो लोग पूरी तरह से मतलब सिस्टम के विरुद्ध हैं और कुछ मतलब मैं कहता हूं देश के लिए भला नहीं करते। ऐसे बहुत सारे लोगों को पद्म श्री पद्म विभूषण और पता नहीं ना जाने क्या क्या अवार्ड मिलते हैं। लेकिन sandeep maheshwari जी जैसे लोगों को मैं कहता हूं, जैसे लोगों की तो बात ही नहीं है, सिर्फ एक ही पर्सन है अभी तक तो जो मैंने फेस किया है यूनिवर्स में, एक ही पर्सन है अपने आप में जो इतना बढ़िया और इतना ऑनेस्टी के साथ काम कर रहे हैं। तो ऐसे इंसान को कोई छोटे मोटे अवार्ड से सम्मानित नहीं करना चाहिए। आने वाले टाइम में जब भी गवर्नमेंट जागे भारत रत्न मिलना चाहिए sandeep maheshwari जी जैसे लोगों को।
बाकी आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताओ आप लोगों की इस बारे में क्या राय है। जो मेरी मन की फीलिंग थी मैंने आप लोगों से शेयर कर दी, और मैं तो यही कहूंगा हाथ जोड़कर किसी के भी फ्रॉड में ना फंसे। बहुत सारे यूट्यूब पर motivational स्पीकर है, लेकिन sandeep maheshwari जी को छोड़कर एक भी ऐसा motivational स्पीकर नहीं है जो पैसों के लिए काम ना करता हो, जो अपने फायदे के लिए काम ना करता हो। वो आपको अगर मोटिवेट कर रहा है तो अपनी जेबें भरने के लिए मोटिवेट कर रहा है। आप उससे मोटिवेट होइए, लेकिन इससे ज्यादा उस इंसान को एडमायर मत कीजिए, फॉलो मत कीजिए, क्योंकि मैंने आपसे वही बात बताई है, क्योंकि यहाँ हर आदमी अगर आपको पानी भी पिला रहा है ना, आपसे बात भी कर रहा है ना, तो वो फ्री में नहीं कर रहा, उसके पीछे भी उसका एक एजेंडा है। बस आपको ये चीज पता होनी चाहिए। जियो की सिम शुरुआत में फ्री में बांटी थी अंबानी जी ने, आज वही जियो की सिम हमसे कितना पैसा चार्ज करती है ये हम सब जानते हैं। तो आपको ये गलतफहमी कभी नहीं होनी चाहिए कि आपको कहीं कुछ फ्री में मिल रहा है, आप अपना समय दे रहे हो और बस उससे आपको जो वीडियो वो बना रहे हैं, आगे भी मैं dr vivekbindra की वीडियो देखूंगा, लेकिन सिर्फ वहां तक जहां तक मुझे लगेगा चलो कुछ हमने अच्छा सीखा। इसके अलावा बड़ा बिजनेस छोटा बिजनेस हमें इन लफड़ों में नहीं पड़ना है। और आपको भी मैं ये सलाह दूंगा कि भाई बिल्कुल भी मत पड़ना, कोई आपको बिजनेसमैन नहीं बना सकता। आप खुद चार काम करोगे ना, आप चार काम में नुकसान भी उठा लोगे। आपने अगर 1 लाख रुपए कहीं इन्वेस्ट किए और आपका वो सामान 80,000 रुपए में सेल हो गया, 20,000 का आपने लॉस उठाया, वो आपको 1 लाख रुपए का इतना एक्सपीरियंस हो जाएगा, आपको कहीं कहीं किसी इंस्टीट्यूशन में जाने की जरूरत नहीं है, कहीं कुछ सीखने की जरूरत नहीं है, आपको सब वहीं खुद दिखाई दे जाएगा। ठीक है दोस्तों, जो मुझे कहना था मैंने अपनी बात कह दी, बाकी आप लोग कमेंट करके बताइए आपकी इस बारे में क्या राय है। वीडियो ज्यादा लंबा ना हो, बस थैंक यू सो मच।